स्वेलू फ्रेंस एक और लर्निंग वीडियो में आपका स्वागत है तो फ्रेंस इस वीडियो में मैं आपको ग्रू अप्लिकेशन में आप कैसे चार्ट आइक्यू को ट्रेडिंग व्यू में बदल सकते हैं इस वीडियो में आपको कम्प्लीट प्रोसेस बताया गया है तो आपको share market क्या होता है पूरा step by step बताय गया है तो उसको देखना चाहते हैं तो simple नहीं आपको इस channel के playlist में आना है आने के बाद से आपको सबसे पॉले में ही share market सीखने के लिए video मिल जाएगा तो simple नहीं click करके आप stock market के बारे में बिल्कुल basic से information ले सकते हैं यदि आप grow application को laptop में यूज करना चाहते हैं तो कैसे आप उसको यूज कर सकते हैं आपको इस video में complete information दिया गया है तो simply यहाँ पे आने के बाद से आपके सामने कुछ इस परकार का interface देखने के लिए मिलेगा आपको यहाँ पे नीचे में index दिख जाएंगे अभी market open है market close होने का यहाँ पे जो time है साड़े तीम बज़े हैं तो इसलिए simply मैं आपको दिखा देता हूँ कि अभी हमारा chart जो है इसमें किसका है तो simply आपको technical पे click करना है और यहाँ पे आप click करेंगे तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि अभी इसमें chart जो load हो रहा है chart जो load हुआ है वह chart IQ का है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह chart जो है chart IQ का है तो आपको इसको क्या करना है trading view में change करना है तो simply आपको यहाँ से फिर से logo पे click करना है और आपको back चले आना है back आने के बाद से आपको यहाँ पे बगलने है अपना profile picture देखेगा simply आपको इस profile picture वाले option पे click करना है और नीचे में आपको यहाँ पे setting वाले option पे click कर देना है यहाँ पर आपको basic details दिखेंगे और आपको simply नीचे की और scroll करना है, scroll करेंगे तो आपको इसके chart preference का option दिखेगा, simply आपको इस chart preference वाले option पे click कर देना है, और जैसे आप इसके click करेंगे तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि change your chart preference, यानि कि अब आप किसमे बदलना चाहते हैं, तो यहाँ पर chart IQ active है, तो simply आ आपको करना क्या, trading view को select करना है, select करने के बाद से आपको simply यहाँ पे grow का जो logo है, इस पे चले आना है, आपको इस पे click करना है, चलिए मैं इसको zoom out कर देता हूँ, तो friends हमारा जो chart है, वा trading view में convert हो चुका है, इसे check करते हैं, चलिए यहाँ पे मैं कोई भी index open करता हूँ, ज नीचे में आपको technical का option दिख जाएगा, simple नहीं आपको इस पे click करना है, और जैसे आप इस पे click करेंगे तो यहाँ पे chart load हो रहा है, तो अब आप देखेंगे कि chart यहाँ पे जो load हुआ है, वा trading view का है, यहाँ आप देख सकते हैं, नीचे में यहाँ पे chart by trading view, तो इस तरह से आप बहुत यहाँ असानी से ने ग्रू अप्लिकेशन में या फिर वर्जन में आप बहुत यहाँ असानी से chart IQ से trading view में shift हो सकते हैं, I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, इस वीडियो को लाइक करें, चानल पे पहली बार आ रहा है, तो चानल को सब्सक्राइब कर असानी से प्लिकेशन आपको यहाँ करें आप।